भगवान शिव और माता पार्वती के असेम सनेहे का प्रती गणगोर का सोले दिवसी ये त्योहार पूरे राजस्तान में धूम धाम से मनाया जाता है। रियासत काल के दोर में गणगोर परव की छटा देखने लाइक होती थी। इसका कारण ये था कि परजा और राजा मिलकर इस त्योहार को उल्लास के साथ मनाते थे। जनानी डोडी में विराजी गणगोर माता का रानिया और सेवक महिलाएं धार्मिक काईदे से पूजन करती। शाई सवारी के लिए माता गणगोर को बंदू को और तलवारों के कड़े पहरों में महलों और गडों के बाहर निकाला जाता था। पूली डहन की राक से सोले मात्रिकाओं की स्थापना की जाती। कुमारियां और सुहाग ने पूजन के लिए हरी दूप वजल से भरे कलश को सिर पर रखतर मंगल गीत गाती हुई जाती है। सास्त्रों में मान्यता है कि सोले दिवस तक पूजित गणगोर और शिव सरूप इस्वर जी को पूजने से घर और रियासत में सुख की समर्दी होती है। रियासतों के ठिकाणों में भी सुरक्षा के लिहाद से इसर गणगोर को बंदूक और तलवारों के पहरों में बाहर निकाला जाता था। जहाँ पर गणगोर माता को विराजमान किया जाता वाचोई से गंटे बंदूकों का पहरा रहता था। जैपूर रियासत में केवल गंगोर माता ही है। कहते हैं कि यहां के इसर जी को किसंगड रियासत के उत्साही युवत लूट करके ले गए थे। ऐसे में जैपूर की गंगोर माता की सवारी इसर जी के बिना ही बाहर निकलती है। सुक समर्दी का वैभाव बरसाने वाली लक्ष्मी स्वरूपा गंगोर और भगवान शीव के स्वरूपी सर जी को जागिरदारों के युवत ताकत के बल पर उठा ले जाना बड़ी सान समस्ते थे। प्रोफेसर रागवेंदर सिंग मनोर ने लिखा है कि जोबनेर के पास सिंग पूरी का राम सिंग घंगारोप मेड़ता की गंगोर और शेरगड का हंस राज पावार बूंदी की गंगोर को दूट कर लाया था। मुल्यवान, स्वर्ण, अभिश्ण, और ब्रसबस्त्रों में सजीद हजी गंगोर को जनानी डोड़ी में भारी सुरुकसा बलके साथ संगीनों के पहरे में बाहर निकाला जाता था। कहते हैं कि गोड़ा तो गंगोर या नहीं दोड़ सी, गंगोर के दिन घुड़दोड होती थी, जैपुर में कभी हातियों की लड़ाई और उटों की दोड़ भी हुआ करती थी, इनफेंट्री बटालियन और रिसाला के बंदूगदारी सैनिक माता को गार्ड आफ आनर द सिंजारे से बूड़ी गंगोर तक तीन दिवसिय गंगोर के थार्मेक और सांस्प्रतिक उत्सव में रियासत की सैन्य ताकत और व्यभव का प्रिदर्शन होता था, सन 1907 में बीका निर महाराजा गंगा सिंग जी मादो सिंग जी की बोलावे पर जैपुर की गंगोर को दे ने चौगान के पास मोती बुझ से गंगोर की सवारी के दर्शन किये राचमाता गाहितरी देवी ने जैपुर की गंगोर के बारे में लिखा है कि दर्बारी लाल पोशाक में होते थे बादल महल के शाही दर्बार में संगीत और निरत्य की महफिल सजदी थी जैविवास बाग के फमारे चलते थे नारगड से तोपो के छूटने के साथ साथ कछावा होर्स की साहिसिक घुड़ दौर भी चौगान के मैदान में होती थी रियासत काल में गणगोर के त्योहार पर तीम दिन का अवकाश रहता था राजपुरोहित जी की पतनी को सोने चान्दी के गोटे की पोशाग और जैवराद और सुहा की वस्तुवे भेट की जाती थी बादल महल के गणगोर दर्बार में महारानिया लकडी के घुडलियों में बैठकर जनानी ड्योडी से सुरंग के रास्ते से मोती भुर्ज इताय जाती थी के महराजा सावाई मादू सिंग जी के जमाने में में घणगोर देशी ठट बाट की गोटे होती थी गत्यांगनाओं की महफिलेड होती और मादू सिंग के बाद अंग्रेजी संस्रती के प्रभाव बढ़ने से देशी गोठों की बजायobil a गांवा लाणि जारे की गोच का भव्य आयोजन हुआ था भोजन में देशी खी के घेवग सहित कई तरीके के स्वादश्ट व्यंजन परोसे गए जनाना खाने की गायकाई दुर्दाबाई ने सुरीली आवाज में देशी मांड सुनाया था गणगौ माता को गेवर का भोग लगता है स्वच्छ जल पिलाया जाता है तोप के गोले छोड़े जाने के साथ ही आतश वाजिबी होती है इसी के साथ फिर मिलेंगे एक नई एपसोड के साथ ने चुड़े रही है हरिटेश दर्पन के साथ आपका बहुत बहुत